आदाव नास्वीत एने टॉप टेन न्यूज में आपका खाय मक्ता में वजरियासम नरेदर मोदी ने कुरुक शेत्र में एक रियाले से पताफ कर देवे कहा कि मैंने इन कॉंग्रेस खाय दीन की रिश्वत को और हुकुमत को खतम कर दिया इसलिए ये मुहपत का नखाप पहन कर मुझे बुरा बहला कह रही है यहां तके मेरी वादा को भी बुरा बना कहने से गुरेस नहीं कर रही है रम्दान में बेवजाँ की क्यमतों पर कंट्रोल का कोई मेकानिसम नहीं गर मामूल इजाफ़ा अफ़ाम फ़रेशां हैदरबाद की मेवजाँ क्यमतों में अंधरूल दो यौंग में बीस से तीससे इजाफ़ा दश्ग किया गया और इस मनमानी इजाफे पर कंड्रोल का कोई मेकानिजम ना होने के सबब बेताशा इजाफे किमतों पर मेवजाद के फरीदी पर मजबूर है माहर रमजान के दौरान आठी मेवे के बाज़ार लगाए जाते हैं इन बाज़ारों में मुग्तलिक अफसां के मेवे फरॉकर के जाते हैं अब हम प्यत्वका आठीलजिक ना करें और नाही लगात इन्मान के इजाफा करें दिहली के मुग्तलिक जेलों में सो से जाएद हिंदू-खैदी भी माहर रमसान के दौराव अपने मुस्लिम दोस्तों के साथ रोजे रख रही है तिहाड जेल इंते जामिया ने अपने इक बयान में कहा कि देहली की 16 सेंटरल सेलों में 16665 के मुझे मिला 2658 कैदी रोजों का एहतिमाँ कर रही है रोजों रखने वाले कैदियों में 21 हिंदु खवादी और 12 हिंदु नौवर नड़के लड़के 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 शावी है जो रमजान के मुकद्स महीने में रोजों का एहतिमाँ कर रही है इफ्तार में अक्सर पेगंबर इसलाम मुहमस लासलम की सुनत के मुदाने खजूरिया पानी से रोजा खोला जाता है देलंधाना में गर्बी की शदीद लहर जारी 50 साल का रिकार्ड ठूटेगा लू लगने से एक मासू बशमूर 5 अफराद भूद खुशक और गर्म हवाएं और छुटसा देने वाली तूट 48 डिगरी दर्जे हरारत का रिकान रियासत देलंगाना में इन दिनों गर्बी की लहर अपने उरुश पर है शुमाली मगरिबी रियासतों से आने वाली गर्म लूने मकीनों को हलकान कर दिया खुशक और गर्म हवा कर राज है तूख के सबत कई अफ्राद अपनी जान से हाथ दो बैटे सदर पाकिस्तान की रियासड़़गा के बाहर धरने का शिराऊ पाकिस्तान के शहर क्राची में शिया मेसिंग परसनल के धरने का पोलिस पे धराऊ उप लिया तन्दिम का कहना है कि हुकूमत और इंटिलिजन्स इदारों के साथ मुझाखिरात में नाकामी पर पॉलिस एक्शन में आ गई हिरान के साथ कशिदी इराफी अमरीकी फाजियों के तहाफूस को यकिनी बनाए अमरीकी वजीर खारिजा मैक जर्मानी का तैशुदा दोरा यसेस इबराहीम लंकन को कित्ने में भेजने का एलाम है इस्राइल की तरह इंडिया कश्मीर में खवाबिस ताखत बन जाएगा महभूबा मुटी इंडिया के जेरे इंतिसाम कश्मीर की रहनुमा ने कहा कि अगर इंडिया ने कश्मीर को फूसी अप्तियारा देने वाली 370 को खटब कर दिया तो वो कश्मीर से अपना रिष्टा खो देंगे और इसकी हैसियत इसराइल की तरह एक काविस मुल्क की होगी ये बात सामेगा वजिर आला ने कश्मीर में एक रियाली से खटाब कर देंगा उन्होंने 370 दफ़ा को खटब करने के लिए आवाज बलत जून की पहले दारिव को नए राशन काड़् passar अपने मुखामी जिए वी सेवा से इस्तेफादा अपने नए राशन काड़् हासिल कर सकते हैं रहें कि राशन काड़् नए दरफ़ास पंजारों के लिए एक बहतरी मौप हाए Ethics and Foundation की जौनिट से गरीबों में खाने की तक्सीम अमर में लाई जा रही शाम साथ बजे से गौर्नमेट हॉस्पिटल में लगाता एक सो बचाथ मुस्थाए खवराद में खाने की तक्सीम अमर में लाई जा रही इस फौर्डेशन के सुम्मेदार मुम्मद इर्फान शेखापूर जो इस फौर्डेशन के सदर है उन्होंने बात करते वे कहा कि भूख का कोई मज़भ नहीं बता हूँ उन्होंने कहा कि इनका ये एक्ताम सौ दिन मुगमल कर चुका है उन्होंने अहलखायर हज़रास से काउं की अपी तो ये थी आज की टॉप 10 डियूस मज़िख ख़बरों के साथ पिर मुलाखात होगी तब तर के लिए मैंने रहे हमारे साथ अल्ला आपिस अल्ला आपिस